हेलो एंड वेलकम दोस्तों सुवागन है आपका प्रतिक गेमिंग में और दोस्तों आज मैं आपके लिए लाया हूँ टॉप फाइव बेट स्पाइडर मैं गेम्स मोबक्स इमिलेटर एंड्रोइड हाई ग्रापिक्स मोबक्स इमिलेटर विंटलर से और एक्सगेर इमिलेट इसमें चलेगा तो चले हम टॉपिक पे बढ़ते और देखते है कि कौन से यह टॉप फाइव बेश्ट स्पाइडर मैं गेम मोबक्स इमिलेटर के नंबर फाइव पे जो गेम है वो है स्पाइडर मैं 3 साइजिस की 4GB है स्पाइडर मैं 3 यह ओपन वर्ल्ड आपको गेम मिल स्पाइडर मैं 3 की आपको स्टूरी लेंड पता है आपने वह मूवी देखी होगी कैसे हैरी मदद करता है लास्ट में जो सॉयल मैन होता है उससे फाइट करते वक्त तो यह सारी चीज़ें इस गेम के अंदर आपको देखने के लिए मिलती है तो आपको यह गेम जरूर ट् 족 काफी अच्छा है एक सब्सक्सा माफी काफी अच्छा है विंटलर एक्छव बनाया है और उसमें काफी अच्छे रहन होतते जिटेयर फाइ विरनवयर आ रहा है तो आप देख सकते हो जिटेज्ग हम जो इतना बड़े आगेम है वह मौन कर रहा है रहा है आपको जपश स और साती साती इसमें भी आपको ब्लैक सुट मिलता है और हाँ, Marvel Spider-Man 2 जो गे में, वही गे में से इंस्पायर बना है, Spider-Man Wave of Shadow से, क्योंकि Spider-Man Wave of Shadow में जो पिटर पारकरू, उसके जो ब्लैक सुट वाली जो अबिलिटी मिलती है न, वही सेम अबलीटी आपको Marvel Spider-Man 2 Black Suit में मिलती है बस हाँ उसमें जो एटेक है वो मारने के थोड़े अलगे लेकिन इंस्पाइरिंग काफी अच्छा बनाया है वो गेम Marvel Spider-Man 2 और ये गाफी पुराना गेम इतना बड़े आ गेम आपको मिल रहा है तो आपको ये गेम ज़रूर ट्रायोट करना चाहिए और आपना रहां प्रोसेसर बता सकते हैं ये गेम आराप से के साथ वर्क करेंगा स्नैप ड्राइगन 865 में आराप के साथ वर्क करने वाला है और स्टूरी लाइन काफी अच्छे मिलती है तो अलग जोनरा वाला Spider-Man गेम खेलना चाहती हो तो आप इस गेम को खेल सकती हो नंबर फ्री पेजोगे में वहें Spider-Man Shatter Dimension sizes की 4GB Spider-Man Shatter Dimension में अलग-अलग काफी आच्छा है 2099 काउस का सूट है 2099 के स्पाइडर मैं के साथ यूजरिटिक पाउर होगी मतलब है टेक्वनाजी वाला पूरा पूरा स्पाइडर मैं मिलता है उसके अंदर काफी अच्छी पाउर एबिलिटी मिलती है और इसमें आपको एक ब्लैक सुट वाला भी स्पाइडर मैं मिलता है और यह भी आप मुझे बता सकते रियेंप बता हूंगा यह घीम किस डिवाइस में चलेगा यह डिवाइस में नहीं ताकि आपका डाटा वेच्ट नजाहे चार जीबी का डेमें तो गेम आराम के साथ वर्क करेंगा और साथी साथी यह ड्यम डॉल वह ग्रापिस में थोड़ा डिफरंट है पीसी वाले थोड़ी अच्छ रियालिश्टे ग्रापिस मिलते और जो एंडरवर्ड वाला डॉस्मेंट रोटर वाला जुगे में उसके थोड़ी ग्रापिस लोएंड मिलेंगे बाकी सेम गेम और नंबर टू पे जो हमारे गेम है व वो आपको open world area में नहीं मिलता मिनी मिशन मिलेंगे किसी को आपको patient को hospital पहुचा नहीं हो या जो गुंडे होते हूं उनसे आपको fight करनी हो तो मिनी मिशन चोटे चोटे मिशन जो होते वो open world area में मिलते हैं लेकिन मेन मिशन है वो सारे building के अंदर मिलते हैं थोड़ी दिक्रत की बात हैं बाकी गेम अच्छा है और इसमें आपको location काफी अच्छे मिलते हैं मोबक्स इमिलोटर में snapdragon 7 gen का प्रोसेसर है snapdragon 8 gen 2 का प्रोसेसर है तो यह माराम किसका मखन के साथ चलेगा कोई प्रॉब्ली में नहीं आइस आपका 12GB RAM का डिवाइस है 16GB RAM का डिवाइस है तो गेमाराम के साथ वर्क करने वाला है थोड़े से लूंड डिवाइस में दिक्क प्रोसेक्शन में ताकि 7GB डाटा आपका वेश्ट ना हो दिक्कत ना आए इस वजह से तो गेम को आप जरोड़ आई कीजिए और हां लास्ट गेम नंबर वन पर अमेजिंग स्पाइडर मैं 2 साइज इसकी भी 7GB मिलती है और इसमें यह दिक्कत की दिक्कत की दिक्कत की दि मेनी मिशन भी मिलते हैं इसमें बिल्डिंग के अंदर थोड़े बहुत मिशन है जादा नहीं है लिकिन मेनी मिशन आपको कम्प्लीट ओपन वाल एरिया में मिलेंगे और फ्री रोमिंग भी आप कर सकते हूं मतलब बाहर आपको मिलते हैं और इसमें भी लोकेशन काफी अच्छा देते वह इंप्रूवग किया है मार्वेल स्पाइटर बेंड में में लेकिन अमेजिंग स्पाइडर में में थोड़ा वर्ष्ट था और अमेजिंग स्पाइडर मैं 2 में इसके इंस्पाइर होके यह गेम बनाया है आप अपना राम प्रोसीसर बताईए वह इसे सिक्ष्टिन ये अप्टे स्प्रीज गेम को खेलना चाहती हो तो वो डिवाइस आपके लिए चाहिए नहीं तो स्नैपड्रेकन 865 855 में लो एंड इसकी सेटिंग करके आप गेम और आमके साथ खेल सकते कोई प्रॉब्लेम आपको नहीं आती वैसे यह गेम डॉल्फिन बीडि़ को बचाहिए